आज का हमारा टॉपिक है share new WordPress post on Pinterest. तो आज के इस automation में हम सीखने वाले हैं कि कैसे हम WordPress और Pinterest के बीच में कनेक्शन बिल्ड करेंगे कि जैसे ही WordPress पे आप कोई नई पोस्ट पब्लिश करेंगे तो सेम पोस्ट Pinterest पे भी एज अ पिन हो जाएगी क्रिएट। तो इसके लिए आज हमें WordPress और Pinterest के बीच में कनेक्शन बिल्ड करना पड़ेगा Pabbly Connect की मदद से, जिस पर हमारा ट्रिगर होगा कोई नई पोस्ट पब्लिश होना WordPress पे और हमारा एक्शन होगा same post as a pin create हो जाना Pinterest पे। तो आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे कि कैसे मैं पूरा automation बना रहा हूँ।
जैसा कि आप देख सकते हैं ये है मेरा WordPress का अकाउंट। अब हम चाहते हैं कि जब भी WordPress पे हम कोई नई पोस्ट क्रिएट करें तो automatically same post as a pin create हो जाए Pinterest पे। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस पूरी प्रोसेस को हम ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से WordPress और Pinterest के बीच में कनेक्शन बिल्ड करके। कि जैसे ही WordPress पे आप कोई नई पोस्ट क्रिएट करेंगे तो ऑटोमेटिकली सेम पोस्ट Pinterest में एज अ पिन हो जाएगी क्रिएट। तो चलते हैं न्यू टैब पे, आप देख सकते हैं यह है Pabbly Connect का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहां आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट या इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे फ्री टास्क ऐसे automation क्रिएट करने के लिए। अगर आप एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो क्लिक करें साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होगी Pabbly की ये पांचवें एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, क्योंकि आज हमको एक ऐसा कनेक्शन बिल्ड करना है दो एप्लीकेशंस के बीच में। क्लिक करेंगे एक्सेस now पे। एक्सेस now पे क्लिक करते ही हमारे सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। हमको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है क्रिएट वर्कफ्लो पे। क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करते ही हमारे सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां हमें इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मैं इसे नाम दूंगा share WordPress post on Pinterest. Click करूंगा मैं क्रिएट पे। आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कोई और भी नाम इसे दे सकते हैं। और क्रिएट पे क्लिक करते ही हमारे सामने ओपन हुई है ये दो इंपॉर्टेंट विंडोज। इनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो हमारा पूरा automation है वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर ही होता है बेस्ड। इनके डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है when this happen, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है do this, मतलब ऐसा कर दो। तो आज का हमारा ट्रिगर एप्लीकेशन क्या होगा? आज का हमारा ट्रिगर एप्लीकेशन होगा WordPress। WordPress में when this happen मतलब जैसे ही कोई नई पोस्ट क्रिएट हो तो एक्शन यानी Pinterest में do this मतलब एक पिन हो जाए क्रिएट, वो भी सेम पोस्ट के साथ। सबसे पहले चूज करेंगे हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन जो होगी WordPress। WordPress में ऐसे चूज करूंगा। इसके बाद ट्रिगर इवेंट में हमको सिलेक्ट करना है न्यू पोस्ट पब्लिश्ड। इसका मतलब WordPress में जैसी कोई नई पोस्ट पब्लिश्ड होती है तो जो हमारा वर्कफ्लो का ट्रिगर है वो इंस्टेंटली रन करेगा, सारी डिटेल्स Pabbly Connect के पास कैप्चर करेगा और सेम डिटेल्स को ट्रांसफर कर देगा Pinterest में as a pin. Trigger event select करते हैं, यहाँ पे हमको मिला है वेबहुक यूआरएल। वेबहुक यूआरएल का काम होता है दो एप्लीकेशंस के बीच में कनेक्शन का काम करना। तो आज वेबहुक यूआरएल हमारी मदद करेगा Pabbly Connect और WordPress के बीच में कनेक्शन बिल्ड करने में। ये वेबहुक यूआरएल हमको यहाँ से करना है कॉपी। इसके बाद देखिए हमको यहाँ पे सारे इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं। इन इंस्ट्रक्शंस का यूज करके हमें वेबहुक यूआरएल को कनेक्ट करना है Pabbly Connect से। तो मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ कि वेबहुक यूआरएल हमको कैसे यूज करना है। देखिए जैसे ही मैंने वेबहुक यूआरएल कॉपी करा, यहाँ पे लिखा रहा है वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स। इसका मतलब जैसे ही वेबहुक यूआरएल मैं WordPress में पेस्ट करूंगा तो जो भी रिस्पॉन्स WordPress में हमको कैप्चर होगा, जैसे ही कोई नई पोस्ट हम क्रिएट करेंगे तो ऑटोमेटिकली जो हमारे वर्कफ्लो का ट्रिगर है वो रन कर जाएगा और उसकी सारी डिटेल्स Pabbly Connect के पास कैप्चर कर लेगा। तो चलते हैं WordPress के अकाउंट पे। WordPress के अकाउंट पे आते ही आपको देखिए लेफ्ट साइड पे कुछ ऑप्शंस दिख रहे होंगे, आपको स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे जाना है प्लगइन्स पे। प्लगइन्स पे जाते ही आपको क्लिक करना है ऐड न्यू प्लगइन्स पे और यहाँ पे आपको सर्च करना है डब्ल्यू पी वेबहुक।
तो देखिए यहाँ पे लिखा आ रहा है W P webhooks create powerful automation workflows directly within WordPress. तो ये डब्ल्यू पी वेबहुक आपको करना है इंस्टॉल्ड। ये मेरे सिस्टम में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, इसका लेटेस्ट इसका लेटेस्ट वर्जन ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। तो आप भी इसको इंस्टॉल करें, तभी जो आपका WordPress का अकाउंट है वो Pabbly Connect से हो पाएगा कनेक्ट। देखिए इसको मैं करूंगा बंद। अब मैं आपको बताता हूँ नेक्स्ट प्रोसेस में हमको क्या करना है। ये डब्ल्यू पी वेबहुक्स इंस्टॉल करते ही आपको स्क्रॉल डाउन करना है नीचे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा सेटिंग्स का। सेटिंग्स पर आपको क्लिक करना है। सेटिंग्स पर क्लिक करते ही देखिए जैसे ही आपने डब्ल्यू पी वेबहुक इंस्टॉल करा होगा तो वो आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा बॉटम पे। डब्ल्यू पी वेबहुक्स करना है आपको ओपन। डब्ल्यू पी वेबहुक्स ओपन होते ही आपको जाना है सेंड डेटा पे। इसका मतलब हम क्या करना चाहते हैं, आज हम ये करना चाहते हैं कि WordPress पे जैसी कोई पोस्ट क्रिएट होती है तो उसका डेटा हम Pabbly Connect को भेजना चाहते हैं। इसलिए मैंने यहाँ पे क्लिक किया सेंड डेटा पे। तो देखिए आपके सामने यहाँ पे सारे ट्रिगर्स ओपन हो जाएंगे जो भी हमने अभी तक यूज करे हैं। तो आपको स्क्रॉल डाउन करना है नीचे और यहाँ पे आप देख रहे होंगे WordPress। तो WordPress में हमको क्या करना है, हमको करना है पोस्ट क्रिएट। WordPress में जैसे ही कोई पोस्ट क्रिएट हो तो उसका पूरा डेटा Pabbly Connect के पास चले जाए। तो पोस्ट क्रिएट पे आपको क्लिक करना है और पोस्ट क्रिएट पे क्लिक करते ही आपके सामने एक ऑप्शन आ रहा होगा ऐड वेबहुक यूआरएल का। आपको क्लिक करना है ऐड वेबहुक यूआरएल पे। इस वेबहुक को एक नेम देना है, तो मैं इसको नाम देता हूँ Pinterest पिन्स। मैंने इसको नाम दिया है Pinterest पिन्स और इसके बाद यहाँ पे हमको पेस्ट करना है वो वेबहुक यूआरएल जो हमको Pabbly Connect पे मिला था। तो देखिए Pabbly Connect पे जो वेबहुक यूआरएल हमको मिला था वही वेबहुक यूआरएल हमको यहाँ से करना है कॉपी, जाना है WordPress के अकाउंट पे, इसको कर देना हमको यहाँ पे पेस्ट। पेस्ट करते ही मैं क्लिक करूंगा ऐड फॉर पोस्ट क्रिएट पे, क्योंकि हम चाहते हैं कि जो हमारा वर्कफ्लो का ट्रिगर है वो तभी रन करे जब WordPress में जैसी कोई नई पोस्ट हो क्रिएट। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा रहा है, webhook URL has been added. अब हमको एक स्टेप और करनी है, हमको वापस स्क्रॉल डाउन करना है नीचे और देखिए ये जो अभी हमने वेबहुक यूआरएल क्रिएट किया था Pinterest पिन का, इसको करना है हमको ओपन। तो देखिए ये थ्री डॉट्स पे आपको क्लिक करना है, जाना है आपको सेटिंग्स पे और सेटिंग्स पे जाते ही आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है ट्रिगर। तो ट्रिगर क्या है हमारा, ट्रिगर है हमारा पोस्ट पब्लिश्ड। इसका मतलब इसका मतलब जैसी WordPress में कोई पोस्ट पब्लिश्ड होती है तो ऑटोमेटिकली हमारे वर्कफ्लो का ट्रिगर रन कर जाएगा। स्क्रॉल डाउन करेंगे हम नीचे और क्लिक कर देंगे सेव सेटिंग्स पे। तो देखिए WordPress के अकाउंट को हमने सक्सेसफुली Pabbly Connect से यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। अब हमको क्या करना है, अब हमको जाना है WordPress पे पोस्ट करनी है क्रिएट। जैसे मैं कोई नई पोस्ट क्रिएट करूंगा तो देखिए ऑटोमेटिकली उसका जो रिस्पॉन्स है वो Pabbly Connect के पास हो जाएगा कैप्चर। तो देखिए क्लिक करना है हमको न्यू पे, जाना है पोस्ट पे और यहाँ पे हमको देना है टाइटल हमारी पोस्ट को। तो देखिए मैं इसको टाइटल देता हूँ what moon stands for. तो ये है मेरी पोस्ट का टाइटल जो मैं पोस्ट क्रिएट कर रहा हूँ WordPress पे। फिर यहाँ पे हमको देना है पूरा कंटेंट, जो पोस्ट का जो पूरा कंटेंट है वो हमको यहाँ पे करना है फिल। तो देखिए ये है मेरी पोस्ट का कंटेंट। और मैं आपको बता दूं यहाँ पे हमको एक इमेज भी ऐड करनी पड़ेगी क्योंकि Pinterest पे हमको एक इमेज भी लगानी है, इसलिए यहाँ पे हमको एक इमेज ऐड करनी पड़ेगी WordPress पे, वही इमेज जाएगी Pinterest के पिन पे। तो देखिए ये मैंने एक पोस्ट क्रिएट कर दिया है what moon stands for और यहाँ पे मैंने एक डिस्क्रिप्शन भी दे दिया हमारी पोस्ट का। अब हमको स्क्रॉल डाउन करना है नीचे और यहाँ पे चूज करना है सेट फीचर्ड इमेज का ऑप्शन। सेट फीचर्ड इमेज में जाते हैं, यहाँ से हमको चूज करनी है एक इमेज। मान लीजिए मेरे को ये इमेज करनी है अपलोड, तो ये इमेज मैंने कर ली है चूज। अब मैं क्लिक कर दूंगा सेट फीचर्ड इमेज पे।
तो देखिए ये इमेज यहाँ पे अपलोड हो चुकी है। अब हमको क्लिक करना है पब्लिश्ड पोस्ट पे। यहाँ पे मैं क्लिक कर दूंगा पब्लिश पे। तो देखिए हमारी पोस्ट हो रही है यहाँ पे पब्लिश। तो देखिए सक्सेसफुली हमारी जो पोस्ट है वो पब्लिश हो चुकी है WordPress के अकाउंट पे। ये थी हमारी पोस्ट का title, what moon stand for, और ये था हमारा कंटेंट पूरा, और ये थी हमारी इमेज। अब चलते हैं Pabbly Connect पे और वहां पे हम चेक करेंगे कि जो भी रिस्पॉन्स इस पोस्ट का वो वहाँ पे कैप्चर हो रहा है या नहीं, क्योंकि हमने वेबहुक यूआरएल की मदद से WordPress और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड कर दिया है। अब हमको वही कनेक्शन चेक करना है। तो चलते हैं Pabbly Connect पे, स्क्रॉल डाउन करते हैं नीचे और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। इसका मतलब ये एक पॉजिटिव एपीआई रिस्पॉन्स है। तो ये है हमारी पोस्ट का थंबनेल, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। यही थंबनेल हमको अपलोड करना है Pinterest के पिन पे। तो ये पोस्ट का थंबनेल हमको मिल चुका है, पोस्ट का परमालिंक भी हमको मिल चुका है। और स्क्रॉल डाउन करते हैं नीचे तो देखिए ये था हमारा पोस्ट का टाइटल, जिसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ integration, और ये थी हमारे और ये था हमारा पोस्ट का कंटेंट। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ integration है वो वर्क कर रहा है। हमने सक्सेसफुली WordPress के अकाउंट को Pabbly Connect से कर दिया कनेक्ट। इसका मतलब WordPress में जैसी कोई नई पोस्ट पब्लिश होगी तो ऑटोमेटिकली उसका जो रिस्पॉन्स है वो Pabbly Connect के पास हो जाएगा कैप्चर। अब हमको क्या करना है, अब हमको यही रिस्पॉन्स का यूज करके Pinterest में एक पिन करनी है क्रिएट, वो भी सेम पोस्ट के साथ। तो एक्शन एप्लीकेशन में हम चूज करेंगे यहाँ पे Pinterest और एक्शन इवेंट पे हमको सेलेक्ट करना है क्रिएट पिन। क्लिक करूंगा मैं कनेक्ट पे और अब Pinterest के अकाउंट को हमको कनेक्ट करना है Pabbly Connect से। जाना है हमको एड न्यू कनेक्शन पे, कनेक्ट विद Pinterest। देखिए मेरा Pinterest का अकाउंट ऑलरेडी लॉग्ड इन है तो मैं केवल एक्सेस दूंगा Pabbly Connect को Pinterest से कनेक्ट करने के लिए। और देखिए हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। इसका मतलब जो हमारा Pinterest का अकाउंट है वो भी Pabbly Connect से यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। इसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है बोर्ड। तो चलते हैं Pinterest के अकाउंट पे। तो देखिए ये सारे मैंने बोर्ड्स यहाँ पे क्रिएट करके रखा है और मैं चाहता हूँ कि इस पर्टिकुलर बोर्ड पे ही जो WordPress की पोस्ट है वो आके यहाँ पे एज अ पिन हो जाए क्रिएट। तो ये बोर्ड का नाम है न्यू बोर्ड। तो Pabbly Connect पे चलते हैं, यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं हमारी बोर्ड का नाम। तो ऑटोमेटिकली हमारे सिस्टम ने फेच कर लिया न्यू बोर्ड। इसके बाद अगर आपके पास कोई बोर्ड सेक्शन आईडी है तो वो आप यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास बोर्ड सेक्शन आईडी नहीं है तो आप इस केवल इस मैप के बटन को ऑन करके इसको छोड़ दें ब्लैंक। फिर आती है हमारे सामने required fields like image URL, title and description. तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे मैपिंग का। अब आप सोच रहे होंगे कि मैपिंग का मतलब क्या होता है। तो मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको ट्रिगर एप्लीकेशन में मिला था, ये जो रिस्पॉन्स हमको मिला था, इसका यूज़ हम यहाँ पे कर लेंगे, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग। तो मैं आपको बताता हूँ मैपिंग कैसे की जाती है। तो ये जो ब्लैंक फील्ड है, आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिखा आ रहा है insert data from previous step. WordPress जो कि हमारी प्रीवियस WordPress जो कि हमारी प्रीवियस स्टेप थी, जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी, वो आपको यहाँ पे शो हो रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका पूरा रिस्पॉन्स यहाँ पे शो होने लगेगा जो हमको ट्रिगर एप्लीकेशन पे मिला था। तो यहाँ से हम चूज कर लेंगे हमारी पोस्ट का थंबनेल। तो पोस्ट थंबनेल यहाँ पे मैं टाइप करूंगा तो देखिए ये था हमारी पोस्ट का थंबनेल, जो इमेज यूआरएल हमको अपलोड करना था पोस्ट का, वो है ये थंबनेल में।
इसको मैं कर दूंगा यहाँ पे मैप। तो देखिए ये मैंने कर दिया मैप। अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पे मैंने मैपिंग का यूज़ क्यों किया है। मैंने यहाँ पे मैपिंग का यूज़ इसलिए किया है क्योंकि जब भी ये वर्कफ्लो रन करेगा तो जो भी डेटा हम यहाँ पे मैप करेंगे वो ऑटोमेटिकली न्यू डेटा से हो जाएगा चेंज। इसका मतलब WordPress पे अगर हम कोई डिफरेंट पोस्ट भी अपलोड करेंगे तो वो जो पोस्ट के कंटेंट्स हैं वो अलग होंगे, डिफर करेंगे, तो वो ऑटोमेटिकली आके यहाँ पे हो जाएंगे अपडेट। इसलिए मैपिंग करना होता है बहुत ज़्यादा ज़रूरी, क्योंकि अगर हम यहाँ पे ये फील्ड मैनुअली टाइप करते तो ये फील्ड हमेशा रहती स्टैटिक। इसलिए यहाँ पे मैपिंग करना होता है बहुत ज़्यादा ज़रूरी। अब टाइटल भी हम यहाँ से कर देंगे मैप, टाइटल पे हम क्लिक करेंगे, वापस क्लिक करेंगे WordPress जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी, और यहाँ से मैप कर देंगे हमारा टाइटल। तो टाइटल था हमारा व्हाट मून स्टैंड्स फॉर। फिर आता हमारा डिस्क्रिप्शन, तो डिस्क्रिप्शन भी हम यहाँ से कर देंगे मैप। तो यहाँ पे मैं टाइप करूंगा कंटेंट। तो देखिए ये था हमारी पोस्ट का कंटेंट। इसके बाद आता है alt text and image link. अगर आप इसको फिल करना चाहते हैं तो आप फिल कर सकते हैं, ये मैंडेटरी फील्ड नहीं है इसलिए हम इसको छोड़ेंगे ब्लैंक। अब देखिए जैसे मैं क्लिक करूंगा save and send test request पे, ऑटोमेटिकली Pinterest के इस पर्टिकुलर बोर्ड में एक पिन हो जाएगी क्रिएट। चलते हैं Pabbly Connect पे, क्लिक करते हैं save and send test request पे। तो देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। टाइटल था हमारा व्हाट मून स्टैंड्स फॉर और एक पॉजिटिव एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है। इसका मतलब Pinterest पे ऑटोमेटिकली एक पिन हो चुकी होगी क्रिएट। तो चलते हैं Pinterest के अकाउंट पे, इसको करते हैं रिफ्रेश। तो देखिए ऑटोमेटिकली ये पिक यहाँ पे हो चुकी है अपलोड, एक पिन हो चुकी है क्रिएट। जैसे ही WordPress पे कोई पोस्ट आप क्रिएट करेंगे तो ऑटोमेटिकली Pinterest पे एज अ पिन हो जाएगी क्रिएट। तो देखिए ये था हमारा डिस्क्रिप्शन, ये था हमारा टाइटल। इसका मतलब जो automation, जो कनेक्शन हमने बिल्ड किया था इन दोनों एप्लीकेशंस के बीच में वर्क कर रहा है। सिंपली दो स्टेप पे हमने automation क्रिएट कर दिया था कि जैसे ही WordPress पे कोई नई पोस्ट क्रिएट होगी ऑटोमेटिकली Pinterest में same post as a pin हो जाएगी क्रिएट। तो इसमें हमारा ट्रिगर था WordPress और हमारा एक्शन था Pinterest। और मैं आपको बता दूं ये जो पूरा वर्कफ्लो है ये वर्क करेगा इंस्टेंटली। इसका मतलब WordPress में जैसे ही कोई पोस्ट क्रिएट होगी उसका पूरा डेटा Pabbly Connect के पास इंस्टेंटली कैप्चर हो जाएगा और Pabbly Connect की मदद से Pinterest में वो एज अ पिन हो जाएगी क्रिएट। तो अगर आप भी इस वर्कफ्लो का यूज़ करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के integration Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.